जब बात होती है प्रोग्रामिंग में, coding में कंडीशंस की, तो कंडीशंस को जो है हैंडल करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं if else का। हम पढ़ने वाले हैं if else. If else में बहुत सारी चीज़ें पढ़ेंगे। तो if else जो है ना वो कंडीशनल स्टेटमेंट है, ये condition को इवेल्युएट करने के लिए होता है। अगर यहाँ पे आप देख रहे हैं, मैं जहाँ माउस होवर कर रहा हूँ, if test expression, अगर यहाँ पे वैल्यू ट्रू होती है तो ये जो बॉडी है ना, ये ब्रैकेट्स, इसके बीच का वाला हिस्सा चलने लगेगा। अगर ये फॉल्स होता है तो ये नहीं चलेगा। ये है हमारा if. Programming screen पर लेके चलता हूँ मैं आपको और दिखाता हूँ कैसे if else काम करता है। तो यहाँ पे आ जाते हैं if else में और मैं कोड इस रन को दिखाता हूँ, कोड रन करके कैसे काम करता है। बने मेरे साथ, मैं हूँ DurgeshSir. अगर चैनल को अभी तक लाइक सब्सक्राइब ना किया हो तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। आ जाते हैं यहाँ पे फाइल में बनाता हूँ यहाँ पे, तो फाइल में चलते हैं और न्यू फाइल लेते हैं। यहाँ पे सोर्स कोड और फाइल को कर देते हैं सेव सी के। तो यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे मैं देता हूँ if, simple if मेरा एक प्रोग्राम बना रहा हूँ यहाँ पे। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ #include stdio.h। अगला है इंट मेन, मेन को आप लिखिए और मेन को चलाइए। मेन चलाने के जस्ट बाद हम आ जाएंगे यहाँ पे वैल्यू लेंगे। तो मैं एक वेरिएबल लूँगा जिसमें मैं नंबर लूँगा। क्वेश्चन ये है कि अगर नंबर जो है अगर 0 से बड़ा है तो उसे पॉजिटिव नंबर दिखाए, और अगर 0 से छोटा है तो उसे नेगेटिव दिखाए। यानी कि 0 से बड़े नंबर को पॉजिटिव ही कहते हैं। तो यहाँ पे आ जाएंगे प्रिंट एफ, यहाँ पे लिखेंगे ENTER enter any number, enter any number। ठीक है, ये मैंने मैसेज यहाँ पे दे दिया है। अब इसका इनपुट आप जरूर ले लेंगे। तो इनपुट के लिए हम लेंगे SCANF scan F। What scan F, तो परसेंटेज डी एंड यहाँ पे आ जाएंगे तो address of num, ये आप यहाँ पे वैल्यू ले लेंगे इनपुट। अब क्या करना है आपको, अब यहाँ पे चेक करना है इफ, अगर यहाँ पे लिखना है condition, यहाँ पे लिखेंगे condition if, अगर condition में क्या लिखेंगे, condition क्या होगी, तो नम में जो वैल्यू आ रही नम अगर बड़ा है किससे, अगर नम बड़ा है किससे, 0 से, तो प्रिंट कर देना क्या। तो यहाँ पे अब देखिए जब एक से ज़्यादा लाइनें होती हैं, यानी एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, तो उस केस में ना हम इफ के बाद बॉडी लगा देते हैं, यानी ये ब्रैकेट्स लगाते हैं। ये ब्रैकेट्स यहाँ पे खुलेंगे और यहाँ बंद हो जाएंगे। अगर एक से ज़्यादा लाइनें होंगी तो फिलहाल मेरे पास एक से ज़्यादा लाइनें नहीं हैं, तो मैं क्या करूँगा, इसे नहीं लगाऊंगा। तो समझते हैं फिर। तो यहाँ पे क्यों मैं इसके जस्ट नीचे लिख रहा हूँ, ब्रैकेट्स नहीं लगा रहा हूँ, क्योंकि एक ही लाइन है। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा PRINTF printf positive number, POS positive, positive number, ये है हमारा पॉजिटिव। अब आ जाएंगे अगेन, अगर फिर से मैं लिखूंगा नेगेटिव के लिए, इफ अगर यहाँ पे आ जाएंगे नंबर NUM, number छोटा है किससे, 0 से, तो यहाँ पे हो जाएगा negative number, print F negative number, negative number. तो यहाँ पे आप देखेंगे तो इसे रन करा के चेक किया जाए तो यहाँ पे मैं F9 करता हूँ, कंपाइल करता हूँ, कंपाइल करके जस्ट इसमें एरर वार्निंग देख लिया जाए, एरर वार्निंग है कि नहीं है, 0 एरर 0 वार्निंग। रन कराएंगे तो यहाँ पे मैं नंबर देता हूँ 2, तो यहाँ पे 2 क्या है, पॉजिटिव है, 2 क्या है, पॉजिटिव है, और मैंने यहाँ पे दिया है -2, यहाँ पे मैंने दिया है -6 दे दिया है, तो यहाँ पे देखेंगे तो ये नेगेटिव नंबर है। तो ऐसे हम if else में चला सकते हैं। ऐसे इवन ऑड का भी प्रोग्राम मैं आपको बता दूं तो यहाँ पे आ जाएंगे और इफ यहाँ पे आ जाएंगे और इवन ऑड के लिए मैं इंप्लीमेंट करता हूँ, तो इसे मैं कमेंट बनाऊंगा। यहाँ पे इतना एरिया जो है मैं कमेंट बनाऊंगा। कमेंट बनाने के लिए स्लैश स्टार और स्टार स्लैश का इस्तेमाल करते हैं, स्टार स्लैश का। आ जाएंगे नीचे, यहाँ पे coding लिखेंगे। ये नंबर मैंने इनपुट कराया और चेक करना है क्या नंबर इवन है या ऑड है। इफ से हम करेंगे, इफ अगर नंबर यानी नंबर NUM, if अगर नंबर मॉड 2 2 से कट जाता है, 0 0 हो जाता है, बराबर 0 हो जाता है। अगर कोई नंबर 0 से पूरी तरह से कट जाए और 0 के बराबर हो जाए, ये यहाँ लिखा हुआ है, नंबर मॉड 2 बराबर हो जाए किसके, 0 के, तो वो नंबर क्या है, PRINTF, वो नंबर है even number, EVEN even, वो नंबर क्या है, इवन नंबर है। अगर if number NUM mod 2 not equals to 0, not equals to 0, अगर 0 के बराबर नहीं होता है तो वो नंबर है ऑड नंबर। तो यहाँ पे लिखेंगे ODD odd, यहाँ पे आप ऐसे ऐसे इंप्लीमेंट कर देंगे F9 and again इसे रन कराएंगे F10। तो यहाँ पे आप देंगे, मैंने दिया 3, यहाँ पे देखेंगे 3 ऑड नंबर है, और मैं इसे फिर से रन कराऊँ और मैंने दिया यहाँ पे 4, तो यहाँ पे देखेंगे ये इवन नंबर है। तो ये है हमारा इफ और इफ के कंडीशंस। अगला प्रोग्राम हम बनाने वाले हैं if else के ऊपर, बन रहा है मेरे साथ if else के लिए। Thanks for watching, bye bye.